हेलो दोस्तों आज सब हम ये बात करने वाले हैं अगर आपको multiple evables generate करना है और उसके साथ cancel भी कैसे करना है जिसे के bulk evable generation और bulk cancellation of evable कैसे करते हैं tally prime से ये आपको इस वीडियो में बताएंगे सबसे पहले आप देख सकते हैं किसी भी स्क्रीन से हम alt z पे क्लिक करेंगे तो आपको इधर पे एक option दिखाए देगा send for evable तो हमने उस पे क्लिक कर लिया है send for evable तो आप देख सकते हैं इधर पे invoices मेरे आ चुके हैं for evable generation for evable cancellation तो अभी मैं इस पे सारे हों को select करना है तो space bar करके select कर सकता हूँ या फिर अगर सारे screen जितने भी इधर पे दिखाई दे रहे हैं इन सब को अगर मैं information generate करना है और साथ में cancel भी करना है तो मैं इसको कुछ select किये बगार भी इधर पे मैं इधर पे send कर सकता हूँ और आप जै generation मेरे 2 invoices है and for cancellation एक invoice है तो अभी जैसे कि मैंने click कर दिया send पे इधर पे watcher का total count भी दिखाई देगा आपको कि आपने कितने generation के लिए भीज रहे हैं और cancellation के लिए तो आप जैसे कि देख सकते हैं कि मैरे 3 watchers हैं अभी generation के लिए 2 और cancellation के लिए 1 दिया गया है do you want to continue इस पे मै मैंने click yes कर दिया है तो अभी जैसे कि मैंने इधर पे click yes करूँगा तो इधर पे exchanging the data with evable system हो रहा है और आप जैसे कि देख सकते हैं for generation मेरे 2 watchers थे तो watcher का information अभी evable system के साथ exchange हो रहा है अगर आपको evable generation bulk भी करना है तो आपको इधर पे internet connectivity रखना mandatory रहेगा और आपका TSS valid रहना है तभी आप ये online generation कर सकते हैं तो जैसे कि आप देख सकते हैं दोनों information दोनों documents में मेरा information फीड हो रहा है अभी so cancellation के लिए भी मेरा हो गया है एक और document जो आपको इधर पे message में दिखाई दे रहा है तो जैसे ही complete हो जाएगा आपको एक summary दिखाएगा कितने आपके invoices generate हुए हैं और cancel कितने नहीं हैं और इसका details सारे आपको transaction के अंदर update हुआ जाएगा इसके साथ annexure भी print हुआ जाएगा तो आप जैसे कि देख सकते हैं कि मेरा information अरड़ी fill हो गया है तो अभी माँ इधर पर evoble का report में check कर लूँगा अभी माँ go to feature यूज़ करके evoble में चला जाओंगा evoble तो अभी देख सकते हैं आप इधर पर evoble generated दिखाई दे रहे हैं और evoble cancel भी दिखाई दे रहे हैं अभी आप देख सकते हैं कि मेरे parties के जो transactions मैंने generate किया था वो already आ चुके हैं तो दोस्तों अगर आपको कोई भी doubt इस वीडियो में आता हैं तो आप comment section में comment करके बता सकते हैं और subscribe कीजिए मेरे चैनल को Tally Learning World को और like कीजिए और share कीजिए Thank you